सिवान के निर्भिक सहीद पत्रकार स्वर्गी राध्य रुजन की फुन्टि थीक कई सांस्थानों में मनाई गई सिवान सहर के पत्रकार भवनिस्ति स्रमजीवी पत्रकार यूनिन के काड़याले में सहीद पत्रकार राध्य रुजन अच्मिती सभगार में युवा पत्रकारों की टीम राध्य चितरकाला सांस्थान में चितरकारों और सोसाइटी हिल्पर ग्रुप के काड़ेले पर युवा समास्येवी यूद के द्वार पुन्टिति मनाई गई इस मौके पर सीवान के तमाम पत्रकार बंधू पुर्व सांसर दोंपरकास यादो नेत्रति किसक सरज चौधरी नगर परिशत उपसापती कियन गुपता फुर्व उपसापती बवलू सा समासे भी सिरिवास यादो इसमित्री मुकून के साथ तमाम युवा पत्रकार ने गोली मर का हत्या कर दी गई थी आज कलीव सा साल भी जाने के बाद भी उनका परिवार इंसाप के लिए ख़ड़ा है। 13 माई 2016 को सीवान रेल्वे श्रेशन के समीब 45 साल के पत्रका राज़ेर रंजन की गोली मार का हत्या कर दी गई थी राज़ेर रंजन के परिवार के में माता पिता पत्ती पत्नी और दो बच्चे थे जिने आसा ने ही सम्हाला जब राजे रंजन के हत्या हुई थी उस समय आसार रंजन हिम्मत दिखाते हुए दूसरे दिन ही सीवान के चार बार सांसा द्रहे राष्टे जंदा दल के राजत के नेता और बहुबली के रुतबा रखने वाले सहावदिन और अन्य के खिलाब अस्थानी थाने में सिकाय द कराई थी बता है कराई थी बता है कर दो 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 की आज कि जूआ प्रिधी को जो प्रकाता से जूड़े हैं उन्हें पर दो के राजयर रंदन की के काज कलाप से शीख लेनी चाहिए है ये चाहते तो अपने कलम को वेश सकते थे चाहते तो दास्ता स्विकार तर सकते थे चाहते तो बहुत कुछ कर सकते थे लेकिन निर्भीक्ता का पर्चे देते हुए उन्होंने सहाधत को चुना और निर्भीक्ता के साथ अपने लेखनी को लिखते रहे जिसका फरस हुआ कि अततायों ने इसी शहर में उनका अंत कर दिया यह हम लोगे बीच नहीं रहे लेकिन उनकी शक्ति उनकी प्रेणा हमेशा कुछ साहित करती रहेगी उनके चणों में हम नमन बंदन करते हैं अगले साल हमने कहा था कि कुछ इस्ट मित्रों से सहीव लेकर के जो अपने सांसर्विकास मत्त से हमने उनके स्मित्ति में एक हौल बनाया है उसमें एक मूति लगे लेकिन संकोच वर्ष हमने कोई ऐसी टीम कि अगर हम लोग कुछ कुछ करते हैं तो बजार अधाव में उसका महत बहुत खराब जाएगा राजिर जी का नाम बदनाम हो जाता इसलिए हमने उसको पस्पोंड कर दिया और आप लोगों को विश्वास दिलाते हैं कि अगला पूर्ति थी उनके चीप्ड को बनारस हम जाएंगे और उनके आदम चंद्पत्रीमा का और देकर पोटु मेडम से ले करके हम जाकरके और अपने सोजन से लगाने का काम करेंगे आज हम लोग सभी आदमी पत्रकार भौन में उपस्ति थे आज सहीत पत्रकार बड़े भाई समान स्वर्गी राजदेव रंजन जी का आज ही कि दिनके हत्या कर दी ते तच्चाई के रास्ते पर चलते थे इसी निए इनके हत्या कर दी गई जो भी बात कहते थे या लिखत थे वो सच निकते थे जुखते नहीं थे इनके न्याय के लिए और इनकी मुर्ती के बात है तो हम लोग सभी आदमी मिल कर अगर इसके लिए हमको नगर परसद मिवाज उठाना पड़े कि इनकी मुर्ती लगे कहीं चोग चारा है इसके लिए मैं खुद खड़ी रहूंगी अगर निल जाये तियार हो जाये इसके लिए मैं तत्पर खड़ी रहूंगी इनकी मुर्ती लगाने के लिए पूरवई की निल्बम हत्या कर दी गई थी और इन्हीं के याद में आज हम लोग इसे कुछ पांजी सभा में पसिट हुए हैं राजदेव जी एक लीडर पतरकार थे और उन्होंने पतरकार जगत में बहुत बड़ा नाम कमाया है वो हमेशा सत्य को लिखने से कभी जुके नहीं है और हमेशा सत्य का साथी है और कहा जाता कि सत्य थोरा देर के लिए चुप हो जाता है लिए जुपता नहीं है और सत्य को हमेशा दिखाते हुए राजदेव भागु की सत्य के कारण हमके हत्या होगी लेगी फिर भी सत्य विजू गाने हई हमेशा आज उनहीं के यद में हम इस पत्रकार बहुद में इनके पैल चितर पर हरा पुस्पर्कृत करके याद कर रहा है और परशासन से और सीवान की जनता से और सारे प्रत्रिती से सांसद मोहदे से विधायक मोहदे से स्पिकर मोहदे से मान करूंगा कि इनकी एक मुर्थी को कहीं सहर में स्थापित किया जाए ताकि इनको हमेशा हमारे आने वाली पीड़ी याद करते रहें और जो नए ने पत्रकार हैं जो विवा साथी हैं वही इनके आदर्सों को जान कि अभी उनके विचार जंदा है, जिस तरीके से लोगों ने उत्साहब पुरवक उनके पुन्नतिती को मनाया, उससे यही लगा कि विचार जंदा हो, लोगों के विचार बले लोग ना रहे ले, विचारों का जंदा रहना बहुत ज़रूरी है, और मुझे उमीद है कि आगे भी बहुत ही भव्य तरीके से यह पुन्नतिती मनाने का और उनके जन्वत्सों का कारिक्रम करें, उनके विचारों को जिन्दा रखने के लिए पत्रकार के जो टीम मांगे, मुर्ति को पैस्तापित के जास्वार के किसी को बिलकुल होना चाहिए, किसी के लिए भी कोई भी मतलब बड़ा आदमी है और मुझो की इतना वेबाग था और जिसके लिए हत्या कर दी गई, सबसे बड़ी बात यह है, तो उसकी विचारों को जिन्दा रखने के लिए बहुत ही जरूरी चीज है, अगर सारे लोग इस पे बात करते हैं और एक कमिटी गठित करते हैं कि हम को इनकी मुर्दी इस जगह पे लगानी है, तो उसमें हम पूरी तरीके से आप लोग के साथ हैं, जहां कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको अपने परवार तक लसीमित हो जाते हैं, कुछ ऐसे भी बेगती है जो देश हीत में, समाज हीत में, राष्ट हीत में जो बेगती काम करता हैं, जब से महरा जनीत करता हूं, तब से इनको जानता हूं, जब मेरवा में काम करते थे जब इनके पास CD 100 मुट साइकल थी साइकल से जाते थे उस समय से हम देखते थे जब हम पढ़ते थे इनके गुरूर अब इन्दर जी थे उनके साथ घटना घटना तब भी साथ में थे और इनके साथ भी घटना घटना तब ही इनके साथ में और इनके परवार के और इनके बिचार धारा में निश्ची तोर पर हम आम ऐसा तत्पर रहता हूं मदद करने के काम करता हूं और आज के समय में आज के परवे समय में आपको बता देना चाहता हूं कि इनके उन्तितियों या किसी भी तरह का कार्जकरम आप कीजिए उसमें जहां स्वयोग और मदद की जुरूत है सिर्वा जदोग देने के लिए प्यार है हम तो चाहेंगे कि जीला पदादिकारी से मांग करते हैं कि इनको एक जगा हेलोट कर दिया जाए कि ताकी इनका मूर्ति लगा दिया जाए और मूर्ति में जितना लगे उसमें पचीस परसेंट हम अपने तरफ से इंको देने का काम करें देखिए उन्हे किती है और भावुक मन से खापी दुखी मन से हम लोग आज उनके साथ भी पुनितिती मना रहा है अगर अपने तिती दुखी मन से इसलिए हम कर रहे हैं अगर हत्या हुए ठीक है अपराधी भी पकड़ेगा है कुछ अपराधी जो मुखे रूप से थे वह अब है भी नहीं दुनिया में लेकिन जो अपराधी पकड़ेगा है अब तक फाइनल नहीं वह नियाय नहीं मिला है इसलिए हम कह रहे हैं कि भावुक मन से हम यह कर रहे बात भाया की तो उनको काफी नजदीक्षा और उनके साथ रह के काम करने का मौका भी मुझे मिला है कि अज़िए बात भी मुझे मिला है रहा है प्रवड़ प्रव्ड़ करने कि भाव।